सुपर्मान बच्चों, आज इस नक्षा दुखी की हिंदी फस्ट का पांधी जो था चतूर मुर्गाई ये पार्ट खड़ेंगे, चतूर काट होता है, चतूराई चालाई की करना कभी-कभी बहुत सारी चतूराई करना है, हमारे लिए भी मुकसंत कारी रेता है चतूर होना चाहिए, पर किसी के साथ चाल कपड करते हैं, चालाई की करते हैं, किसी को फसाने के लिए ये बोरी बात होती है इस पार्ट में यह बदाया कि इस तरह एक पुते की काहनिकि इस तरह से कि इसके रही को इसके बारे बताया गया क्या है एक मुर्गा और एक कुत्ता था इसमें चित्र दे रखी है उसकी हिसाफ से ही देखिए एक मुर्गा और एक कुत्ता बहुत अच्छे मेत्र थी एक दिन दोनों भूने निकले चर्ती चर्ती में दोनों एक जंगल में पहुँच गये कहां पहुँच गये जंगल में पहुँच गये थे, सूर्ज शिपने यहीं की सूरी शिपने वाना था शाम ह Ihnen और मुर्गे ने खुट्टे से कहा UK. मुर्गे ने कुट्टे से कहा sitä दो हम wrong T Hannam Fin the quest mist, तो मुर्गे ने खुट्टे से कहा कि सूरज भी शीपना है शाम होने यहाँ होने, कुट्टे ने मुझी की बात मान ली, थोड़े तुर पर उन्हें एक पेड़ दिखाई दिया, पेड़ के नीचे जो जड़ रहे थी, उसकी ओपर तने के पास एक अंदर जाने का एक थोड़ा सा दर्वाजे जेसा खो थी, यहां पे आरांग सी कुट्टा रहे सकता थो बैसी कुट्टा मुर्गी से बोला, अब रात का सीन दे रखना है, रात का यह जित्र दे रखना, जद्रम आगे हैं और अधिरा है, तो रात बीताने के लिए यह जद्र सबसे अच्छी है, तुम पेड़ की किसी डाल पर सो जाओ, और मुर्गी को बोला कुट्टे ने की, तुम किसी डाल पर सो जाओ, मैं इस खो में सो जाता हूं, सुबह भूणी मुर्गे ने कुट्टू कुट्ट की बात लगाई, अब मुर्गा सुबह भूवता है, तुम पुट्टू के बात लगाई, उसने आवाज लगाई, वही पास ही एक लोग्डी सो रही थी, अब पेड की पास पास ही जंगल हर जंगल में लोम्डी भी रहती एदर लोम्डी सो रहती मुर्गी की आवा सुनदर फोरण उठ दें उसने यहां वहां देखा उससे पेड़ पर मुर्गा बेठा दिखा दिखाई दिया अब उसने यहां इदर देखा कि मुर्गा यहां कहां से आ गया तो वो उसने पेड पर मुर्व की डाल पर मुर्व को देखा लमणी मुर्व को देखstudy वे आजके मुर्व कर वह नहीं न नाश्ता मेल गिया अब वह सोशण लगि कि आजके मुझे दीन निकते ही नाश्ता मेल गिया वह बहुत खुश होई बहुत दिने से मुर्गी ते पास गई और मेरा मित्र इस जगल में तुम्हारा स्वागताब जंगम रखाई तुँ है Hendrik Pinchya मित्र तुम्हारा जंगल में स्वागात है कि इसको बोलती है मुर्गे को चलो में तुम्हे इस जंगल की सेर कराती हूँ अब गुलोग्णी क्या बोलती है मुर्गे से कि चलो में इस जंगल की तुम्हे सेर कराती हूँ तुम जंदी से नीचे आओ बोला तुमारा बहुत बहुत धन्यवाद. अब लॉम्य ने कहा निए तुम नीचे आजा तुम्हीं जंगर की सेर कराता हूên। वो तो इस लोम्री की है चाला की समझ गया और बोला कि बहुत बहुत धन्यवाद कुम्हारा वाल यहां उपर से सारा जंग ही दिखाई देता है तो मैं तो यह अपर डाले के पेठा हो तुमां से सारा जंगल दिखाई दे रहा है नो को सेद करने की ज़ूर नही है क्यों ना तूभी उपरा जाओ अब उसको बलते हैं लूγ riow brac younger Pers बूल से उपर आजसा अब उसको रास्ता भी बताने की निया निजि क्यूर अब उसको पतानी सही पूत्ता मिठा हुआ यह फों और पेड्री खौन हो ने से उसका उपर आन बाम और भी आसब दिया उससे सोचा हूं लोगे तो सोचा कि मॉरगे थे मेरा कमा सान कर दिया, अच्छा है। लोगे को उसकी पास मेंलाया। वो मेरे पासा है। खाना दो मेरे को ऑये है उसको। मीना समय करा हुआ लोग फॉमे जा पू थे अभूत भूची। लोमडी जैसे ही अंदर उसी कुत्ता जोर से भोका और उस पर जपड़ा, अब लोमडी जैसे ही खौमे कोटी, तो कुत्ता जोर से भोका और उस पर जपड़ पड़ा, लोमडी दूम दबा कर महां से भागी, लोमडी को चालागी का अच्छा फल मिल गया, अब लोमडी को इस करके मुर्गे के पास मूर गई और बोली कि मैं तुमको जगल की सेर करा था अपर मूर्गा समझ गया था कि इसकी कुछ डी कुछ चला की है तो उसने खौ में से उपवर आने के लिए भोला और खौ में कुत्ता फादर कुत्ता जैसे जोर से भोगा अरूस को पंजा भारा जैसे दुम दुमां के लोबड़ी वागे इस तरह उसकी चला की थी बहब उस पर इउल्टी पड़ी धन्यवा अगर इसके आगे का आप शब्दार्त हैं प्रश्नक तेरे वपन करेंगे इस पार्ट को आप भी निट से एक बार बढ़ ले ना तकी समझ में आजाएं